Top four best 5G smartphones under twelve thousand rupees. तो अगर आप बारह हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज में एक allrounder 5G smartphone purchase करने की सोच रहे हो, जहां पर आपको स्पेसिफिकेशंस काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाए, चाहे फिर बात कर लें कैमरे की या फिर बात कर लें प्रोसेसर की, सब कुछ आपको बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफ़ी तगड़ा देखने को मिल जाए। सो बने रहेगा प्रॉपर एंड तक ताकि आपको पूरी और सही जानकारी मिल पाए। और हाँ, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हुआ है तो कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स मिलते रहें। तो बिना किसी तरीके से चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के सबसे लास्ट वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला Poco M six Pro five G smartphone. और ये जो स्मार्टफोन है खासकर उन लोगों के लिए है जिनका जो budget eight nine thousand rupees के तकरीबन है और वो लोग इस बजट में एक one of the best five G smartphone purchase करने की सोच रहे हैं, तो वो लोग जा सकते हैं पोको की तरफ से आने वाले इस स्मार्टफोन की तरफ। यहाँ पर आपको स्पेसिफिकेशंस काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं बजट रेंज के अकॉर्डिंग अगर बात करें, और प्राइस ड्रॉप की वजह से आपको इसकी प्राइसिंग भी और प्राइस ड्रॉप की वजह से इसकी प्राइसिंग भी थोड़ी कम है, तो आप अभी के टाइम पे इस स्मार्टफोन को कंसीडर कर सकते हैं। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में,
सबसे पहले ये जो स्मार्टफोन है ये भी out of the box Android 13 पर ही वर्क करता है। यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 का चिपसेट देखने को मिल जाता है और ये भी 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर 5G processor है, जहाँ पर आपको 4 जीबी तक का RAM support and sixty four GB की इनबिल्ट मेमोरी मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी स्पेसिफिकेशंस काफी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं बजट रेंज के अकॉर्डिंग, बिकॉज आपको यहाँ पे फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी तो मिल ही जाती है, उसके साथ साथ आपको 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.79 इंचेस की एक I P S L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred sixty pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन मिल जाती है एंड नाइन्टी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले वाइज आपको स्पेसिफिकेशंस यहाँ पे बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अगर बात करें एट द एंड वहीं पे इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का एक डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है और आप यहाँ से भी मैक्सिमम टेन एटी पी में अपने वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड इसके अलावा वहीं पर आपको एट मेगा पिक्सल का एक सामने की तरफ भी सेंसर देखने को मिल जाता है।
इसके बाद चलिए अब बात करते हैं हमारी लिस्ट के एक और नेक्स्ट स्मार्टफोन के बारे में। और नेक्स्ट नंबर पे हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo T three lite five G smartphone. और ये जो स्मार्टफोन है आपको दस से ग्यारह हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइस में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर भी आपको स्पेसिफिकेशंस बजट रेंज के अकॉर्डिंग काफी बढ़िया देखने को मिल जाती हैं। सो जिनको भी दस हज़ार रुपीज़ की बजट प्राइस में वीवो की तरफ से आने वाला एक one of the best five G smartphone purchase करना है, उनके लिए ये स्मार्टफोन है, तो वो लोग इस स्मार्टफोन को कंसीडर करेंगे। देन इसके बाद चलिए एक और स्मार्टफोन के बारे में बात करते हैं और वो हमारी लिस्ट का थर्ड नंबर वाला स्मार्टफोन है। और ये स्मार्टफोन आता है रियलमी की तरफ से आने वाला Narzo seventy X five G स्मार्टफोन। और ये जो स्मार्टफोन है आपको बारह हज़ार रुपीज़ की प्राइस में देखने को मिल जाएगा। अगर आप सेल के दौरान इस स्मार्टफोन को परचेज करते हैं, नॉर्मल डेज में आपको ये स्मार्टफोन साढ़े बारह के तकरीबन देखने को मिलेगा। तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। यहाँ पर भी आपको स्पेसिफिकेशंस अभी के हिसाब से काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। इसकी डिज़ाइन भी काफ़ी यूनिक है। तो अगर आपको अभी के टाइम पे एक रियलमी की तरफ से आने वाला लेटेस्ट स्मार्टफोन परचेज करना है बारह तेरह हज़ार रुपीज़ की प्राइस रेंज में, तो ये स्मार्टफोन आपके लिए काफ़ी बढ़िया हो सकता है। तो अगर डिटेल से बात करें हम Realme Narzo seventy X five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में,
यहाँ पर आपको performance के तौर पर Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 का 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक बजट रेंज के अकॉर्डिंग powerful octa core 5G processor देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाएगी। बैटरी के तौर पर बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बैटरी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा आपको यहाँ पर फोर्टी फोर वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो बैटरी के तौर पर तो दी बेस्ट स्पेसिफिकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको 6.72 इंचेस की एक एलसीडी पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred zero eight pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो three hundred ninety six P P I pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। बात करें फोटोग्राफी फीचर्स की, तो फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का आपको यहाँ पर डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जहाँ से आप मैक्सिमम टेन एटी पी में अपने वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर ईजिली फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी एट मेगापिक्सल का काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है।
देन फाइनली चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में। और फर्स्ट नंबर पे हमने रखा है आईक्यू की तरफ से आने वाला G nine X five G smartphone. और ये स्मार्टफोन आपको बारह से तेरह हज़ार रुपये की प्राइस रेंज के बीच में देखने को मिलेगा। तो आप इस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको बेस्ट स्पेसिफिकेशंस वाला स्मार्टफोन परचेज करना है इस बजट प्राइस रेंज में। और ये आईक्यू की तरफ से आता है, तो आईक्यू की एक ब्रांड वैल्यू भी है कि वो गेमिंग स्मार्टफोन काफ़ी कम बजट रेंज में काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशंस के साथ निकालता है। तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। अदरवाइज इसी बजट में आपको वीवो की तरफ से आने वाला T three X five G smartphone देखने को मिल जाता है, आप उस स्मार्टफोन को भी कंसीडर कर सकते हैं। तो अगर डिटेल से बात करें हम iQOO G nine X five G smartphone के स्पेसिफिकेशंस के बारे में,
यहाँ पर आपको performance के तौर पर Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 का 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक बजट रेंज के अकॉर्डिंग powerful octa core 5G processor देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ वन हंड्रेड ट्वेंटी एट जीबी तक की इनबिल्ट मेमोरी भी देखने को मिल जाएगी। बैटरी के तौर पर बात करें तो सिक्स थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बैटरी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा आपको यहाँ पर फोर्टी फोर वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो बैटरी के तौर पर तो दी बेस्ट स्पेसिफिकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको 6.72 इंचेस की एक एलसीडी पैनल देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred zero eight पिक्सल्स की है और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 396 ppi pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको 120 ट्वेंटी तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। बात करें फोटोग्राफी फीचर्स की तो 50 प्लस टू मेगा पिक्सल का आपको यहाँ पर डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जहाँ से आप मैक्सिमम टेन एटी में अपने वीडियोस को थर्टी एफपीएस पर ईजिली फुल एचडी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड वहीं आपको सामने की तरफ भी 8 मेगापिक्सल का काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ये रहे top four best allrounder 5G smartphone जो कि आपको आठ नौ हज़ार रुपये से लेकर बारह तेरह हज़ार रुपये की प्राइस में देखने को मिल जाते हैं। तो आप अपने बजट के अनुसार किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।